नमस्कार, LEARNING MANTRA के अभ्यास सीरीज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ V.K.MISHRA। नागरिक शास्त्र अभ्यास सीरीज के 16वें वीडियो में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने लास्ट क्वेश्चन में देखा था पंचायत के सरपंच का चुनाव कैसे होता है। अब इस अभ्यास सीरीज में हमारा आज का ये पहला सवाल है, अमेरिकी संघ व्यवस्था में किसी राज्य के अंतर्गत एक नए राज्य का निर्माण कैसे किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपको चार विकल्प दिए गए हैं, चारों में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। सही जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर विकल्प संख्या सी, संबंधित राज्य की सहमति से कांग्रेस के द्वारा। यहाँ पर आपको देखें तो अमेरिकी संविधान के अनुच्छेद 4 की उपधारा 3 में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि कांग्रेस नवीन राज्यों को संघ में प्रवेश दे सकेगी, लेकिन कोई नया राज्य दूसरे राज्य के क्षेत्राधिकार में स्थापित नहीं किया जाएगा और न ही दो या अधिक राज्यों या उनके भागों को मिलाकर उन राज्यों के विधानमंडल तथा कांग्रेस की सहमति के बिना किसी नवीन राज्य का निर्माण किया जा सकता है। इसका मतलब ये होगा कि राज्यों की सीमाओं में उनकी सहमति से ही परिवर्तन किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 52 में है, फिलीबस्टरिंग का प्रयोग किया जाता है कहाँ पर? तो फिलीबस्टरिंग का प्रयोग किया जाता है अमेरिका में। विकल्प यहाँ पर आपका बी सही हो जाएगा। हम आपको बता दें कि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान की एक प्रथा जिसके अंतर्गत सीनेट में विरोधी दल के सदस्य किसी विधेयक को पारित होने से रोक सकते हैं। ये सदस्य एक के बाद एक लंबे लंबे भाषण देते चले जाते हैं ताकि विवाद समाप्त न हो पाए और अधिवेशन की समाप्ति तक मत विभाजन न कराया जा सके। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 53, भारतीय संविधान के स्रोतों की दृष्टि में निम्न में से कौन सा युग्म सही रूप से संबद्ध नहीं है? तो यहाँ पर आपको सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या डी, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से संविधान में संशोधन की प्रक्रिया ली गई है। यहाँ पर आपको बता दें कि विधि का शासन, संसदीय शासन प्रणाली, ब्रिटेन, राज्य में राज्यसभा में मनोनयन, नीति निर्देशक तत्व, राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति आयरलैंड से लिया गया। भारतीय संघात्मक व्यवस्था यूनियन नाम ये कनाडा से लिया गया। संविधान की प्रस्तावना, मूल अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, विधि का समान संरक्षण, न्यायिक पुनर्विलोकन, उपराष्ट्रपति का पद, न्यायाधीशों को हटाने की पद्धति अमेरिका से लिया गया। संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से, समवर्ती सूची का समावेश ऑस्ट्रेलिया से, आपातकाल प्रावधान, आपातकालीन शक्तियां जर्मनी के संविधान से ग्रहण किया गया है। फिर इसके बाद यहाँ पर आपको देखें तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को जापान से लिया गया है। तो इस तरह से आपको ऐसे सवाल परीक्षाओं में पूछे जाएंगे।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 54, हम एक संविधान के अधीन हैं परंतु संविधान वह है जो न्यायाधीश कहते हैं कि वह ऐसा है। संयुक्त राज्य अमेरिका के अलावा यह कथन निम्नलिखित में से किस देश पर लागू होता है? तो सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या ए, भारत के संदर्भ में। अगला सवाल है, संसदात्मक लोकतंत्र में समितियां अत्यंत आवश्यक हैं क्यों? ये आपको बताना है। तो आपके सामने ये चार कथन दिए गए हैं, चारों कथनों का अध्ययन करने के उपरांत आपको कूट की सहायता से सही जवाब देना है। विकल्प यहाँ पर आपका ए सही हो जाएगा, एक, दो और तीन, यानी कि वे अन्वेषणात्मक संस्थाएं नहीं होती हैं। सही जवाब हो जाएगा आपका एक, दो और तीन यहाँ पर सही है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में कौन जे एस मिल की पुस्तक का शीर्षक है? यानी कि जे एस मिल की पुस्तक कौन सी है इसमें आपको ये बताना है। तो आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा विकल्प संख्या सी, एसेस ऑन लिबर्टी। और यहाँ पर देखें तो उनकी प्रमुख पुस्तकों में the principles of political economy, essay on liberty 1859, the consideration of representative government 1860 और उसके बाद है द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन 1869, फिर है थ्री एसेज ऑन रिलीजन 1874। तो इस तरह से आप जे एस मिल की पुस्तकों को ध्यान रख सकते हैं। अगला सवाल है question number 57, lectures on principle of political obligation का रचयिता कौन है? यानी कि lectures on principle of political obligation का लेखक कौन है, आपको ये बताना है। तो सही जवाब हो जाएगा आपका विकल्प संख्या सी, टी एच ग्रीन। अगला सवाल है, प्रासंगिकता के सिद्धांत का संबंध जिससे है वह कौन सी विचारधारा है? तो प्रासंगिकता के सिद्धांत का संबंध जो है वो होता है आपका उत्तर व्यवहारवाद से। आंसर यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा। उत्तर व्यवहारवादी दृष्टिकोण में सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ज्ञान की प्रासंगिकता पर विचार किया जाता है और समस्या समाधान के उद्देश्य से कार्यवाही की मांग की जाती है, जबकि व्यवहारवादी दृष्टिकोण ज्ञान के लिए ज्ञान में विश्वास करते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 59, बहुवादी क्या चाहते हैं? तो बहुवादियों का जो इच्छा होती है, जो चाहते हैं, वो होता है राज्य के अधिकारों को सीमित करना। तो बहुवादी राज्य के अधिकारों को सीमित करना चाहते हैं। बहुलवादी राज्य को सर्वोच्च स्वामी के स्थान पर सेवक को लाने का प्रयास करते हैं। अन्य सामाजिक समूहों या संघों को महत्व प्रदान करने के लिए वे राज्य की शक्ति को सीमित करना चाहते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 60, जो लक्षण राजनीति विज्ञान के परंपरागत दृष्टिकोण में तो विद्यमान नहीं है लेकिन आधुनिक दृष्टिकोण में विद्यमान है, वह क्या है? तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा विकल्प संख्या आपका बी, अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण। क्वेश्चन नंबर 60 में सही आंसर होगा बी।
अगला सवाल है, यदि संप्रभुता का सारा विचार ही सदैव के लिए समाप्त कर दिया जाए तो राजनीति विज्ञान के प्रति एक बहुत बड़ी सेवा होगी, यह कथन किसका है? तो ये कथन है आपका लास्की का। विकल्प यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा। लास्की बहुलवादी हैं और वह संप्रभुता की एकलवादी धारणा का खंडन करता है। राज्य सामाजिक संघों में से एक है, वह केवल अपने प्रति व्यक्ति की संपूर्ण निष्ठा होने का दावा नहीं कर सकता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 62, सामाजिक सुरक्षा की व्यवस्था जिस विचारधारा का मूल सिद्धांत है वह कौन सा सिद्धांत है? आपको ये बताना है। सही जवाब हो जाएगा आपका कल्याणकारी सिद्धांत, विकल्प संख्या बी। क्वेश्चन नंबर 63 में है, उच्चतर द्वारा निम्नतर, निम्नतर को दिया गया आदेश ही कानून है, यह विचारधारा दिया गया है किसके द्वारा दिया गया है? तो इस विचारधारा को दिया गया वैधानिक संप्रभुता के सिद्धांत द्वारा। विकल्प यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 64 में है, राज्य कानून का निर्माण नहीं करता बल्कि कानून ही राज्य की स्थापना करते हैं, किसने कहा था? तो सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या ए, डिग्वी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पर आपको बता दें कि लियोन डिग्वी विधि को राजसत्ता से स्वतंत्रता मानते हैं। उनके अनुसार कानून केवल सामाजिक आवश्यकता की अभिव्यक्ति होते हैं। विधियों का निर्माण सामाजिक सुदृढ़ता के लक्ष्यों की पूर्ति के लिए हुआ है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 65, मार्क्सवाद और फेबियनवाद का समान सिद्धांत कौन सा है? तो वह कौन सा सिद्धांत है जो मार्क्सवाद और फेबियनवाद का समान सिद्धांत है? सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या सी, उत्पादन के साधनों पर सामूहिक स्वामित्व। क्वेश्चन नंबर 66 में है, जो लक्षण प्रशासकीय कानून में विद्यमान है वह कौन से हैं? सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या डी, सरकारी कर्मचारियों के लिए पृथक कानून को बनाना। प्रशासनिक कानून राज्य के अधिकारियों के संबंध निर्धारित करता है। यह सार्वजनिक कानून का वो भाग है जो प्रशासनिक प्राधिकारियों के गठन को सुनिश्चित और उनकी क्षमता को निर्धारित करता है तथा व्यक्ति को अपने अधिकारों के हनन की दशा में उपचारों का सुझाव देता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 67, प्रजातांत्रिक समाजवाद की विचारधारा के विचार पर बल देती है वो कौन सी है? सही जवाब होगा विकल्प संख्या ए, समाज का आधार प्रतियोगिता नहीं बल्कि सहयोग है। यहाँ पर आप देखें तो लोकतांत्रिक समाजवादियों के अनुसार समाज का आधार प्रतियोगिता नहीं बल्कि सहयोग होता है। प्रतियोगिता समाज में संघर्ष को बढ़ावा देती है, साथ ही वे हिंसात्मक क्रांति और वर्ग संघर्ष की धारणा का खंडन करते हैं। वे समाजवाद के लक्ष्यों की प्राप्ति संवैधानिक और प्रजातांत्रिक तरीकों से करना चाहते हैं। वे राज्य को एक आवश्यक बुराई नहीं मानते। उनका मानना है कि राज्य की कार्यवाहियों द्वारा ही सामाजिक और आर्थिक बुराइयों को दूर किया जा सकता है।
क्वेश्चन नंबर 68 में है, जिस सिद्धांत ने फ्रांस और अमेरिका की क्रांति को जन्म दिया है वो कौन सा है? तो सही जवाब होगा आपका यहाँ पर विकल्प संख्या सी, समाज कल्याण सिद्धांत। अब आपको बता दें यहाँ पर कि अमेरिका की 1776 की स्वतंत्रता की घोषणा में कहा गया है कि सब मनुष्य समान बनाए गए हैं और अपने सृष्टा के द्वारा उन्हें कुछ अपृथक्करणीय अधिकार प्रदान किए गए। इन अधिकारों में जीवन, सुरक्षा और सुख की प्राप्ति होती है। फ्रांस की राज्य क्रांति ने भी स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे जैसी भावनाओं को अमर बनाया है। अगला है क्वेश्चन नंबर 69, जनवादी लोकतंत्र दृष्टिकोण में जो लक्षण विद्यमान है किंतु उदारवादी लोकतंत्र दृष्टिकोण में नहीं, वो कौन सा है? सही जवाब यहाँ पर होगा आपका विकल्प संख्या सी, यानी कि एक ही सुस्पष्ट विचारधारा का सिद्धांत। उदारवाद लोकतंत्र में विविध वर्गों, विविध धारा विचारधाराओं और विविध हितों में सामंजस्य और परस्पर आयोजन का अवसर दिया जाता है। वहाँ एक से अधिक राजनीतिक दल होते हैं, जबकि जनवादी लोकतंत्र में साम्यवादी दल का एकाधिकार होता है, जो एक सुस्पष्ट विचारधारा पर आधारित होती है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 70, राजनीतिक विकास की जिस विशेषता पर आमंड और पावेल बल देते हैं वो कौन सी है? तो सही जवाब होगा यहाँ पर आपका विकल्प संख्या ए, भूमिका विभिन्नीकरण। क्वेश्चन नंबर 71 में है राजनीतिक विचारक जिसने राजनीतिक विकास की अवस्थाएँ बताने के साथ-साथ राजनीतिक पतन की भी चर्चा की है वो कौन है? तो सही जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर विकल्प संख्या बी, यानी कि हंटिंगटन ने। क्वेश्चन नंबर 72 है गांधीवादी सिद्धांत सर्वोदय का स्रोत क्या है? तो गांधीवादी सिद्धांत सर्वोदय का स्रोत जो माना गया है वो है अनटू द लास्ट, विकल्प संख्या ए। क्वेश्चन नंबर 73 में है हॉब्स और रूसो के सामाजिक समझौता सिद्धांत की समानता क्या है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या डी, समस्त शक्तियाँ व्यक्ति द्वारा संप्रभु को देना होता है। यहाँ पर आपको बता दें लॉक ने <coughs> दो समझौते लॉक ने दो समझौते किए जाने का विचार दिया, जबकि हॉब्स और रूसो में एक ही समझौता होता है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति अपने सभी प्राकृतिक अधिकारों को एक संप्रभु संपन्न इकाई को समर्पित कर देता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 74, इसमें दिया गया है निम्नलिखित में से किसको विधि के शासन का लक्षण नहीं उल्लंघन कहा जा सकता है? तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका विकल्प बी वाला, प्रवत्त व्यवस्थापन, यानी कि विधि के शासन के अंतर्गत व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा कानून द्वारा होती है।
सभी के लिए एक ही प्रकार की विधि और न्यायालय की व्यवस्था होती है, परंतु प्रदत्त व्यवस्थापन विधि के शासन को सीमित करती है, क्योंकि विधि के <coughs> शासन का अर्थ ये है कि प्रशासन का प्रत्येक कार्य या तो सामान्य कानून या संसदीय कानून द्वारा अधिकृत हो, लेकिन प्रदत्त व्यवस्थापन की उक्त व्यवस्था के अंतर्गत प्रशासन स्वयं द्वारा निर्मित नियमों के अनुसार ही कार्य करता है। अगला सवाल है 75, ग्रेवियन ऑस्टिन का निष्कर्ष है कि भारत में जो संघवाद का प्रतिमान है वह कौन सा है? तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा आपका विकल्प संख्या बी, सहकारी संघवाद। क्वेश्चन नंबर 76 में है, संसदीय व्यवस्था का व्यवहार में कमजोर सत्ता और निर्बल नेतृत्व वाले प्रधानमंत्री को जन्म देने वाला कारण क्या है? तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका विकल्प संख्या बी, यानी कि खंडमय दल व्यवस्था। यहाँ पर आपको बता दें, खंडमय दल व्यवस्था अस्थिरता को जन्म देती है। इसमें नेतृत्व का संकट सदैव बना रहता है, जिससे देश में अनिर्णय की भावना विकसित होती है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 77, संसदीय प्रणाली का लक्षण जो अध्यक्षात्मक प्रणाली में नहीं है वह कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर विकल्प संख्या डी, राज्य के अध्यक्ष द्वारा सरकार के अध्यक्ष की नियुक्ति होती है। तो यहाँ पर आपको बता दें, संसदीय शासन प्रणाली में कार्यपालिका शक्तियाँ मंत्रिपरिषद के हाथों में रहती हैं और यह कार्यपालिका यानी कि मंत्रिपरिषद व्यवस्थापिका या उसके निचले सदन के प्रति उत्तरदायी होती है। राज्याध्यक्ष नाम मात्र का शासक होता है, जबकि अध्यक्षीय शासन प्रणाली का आधार शक्तियों के विभाजन का सिद्धांत है। इसमें कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका सभी एक दूसरे से अलग और स्वतंत्र रहकर अपने कार्य करते हैं। इस प्रकार संसदीय प्रणाली में राज्य के अध्यक्ष द्वारा सरकार के अध्यक्ष की नियुक्ति होती है, जबकि अध्यक्षात्मक प्रणाली में सरकार का अध्यक्ष ही राज्य का अध्यक्ष होता है। तो इस तरह से आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या डी। क्वेश्चन नंबर 78 में है, भारत में केंद्रीय संघवाद को जन्म देने वाला कारक जो राजनीतिक तो है लेकिन संवैधानिक नहीं है, वह कौन सा है? सही जवाब होगा आपका विकल्प ए, एक दलीय प्रमुख व्यवस्था। यहाँ पर आपको बता दें, भारत में केंद्रीय संघवाद को जन्म देने वाला कारक एक दलीय प्रमुख व्यवस्था राजनीतिक है, लेकिन अन्य तीन कारक इकहरी नागरिकता, एकीकृत न्याय व्यवस्था और राष्ट्रपति द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति संवैधानिक है। भारत में स्वाधीनता के बाद से मार्च 1977 तक भारत की राजनीतिक राजनीति कांग्रेस के इर्द गिर्द घूमती रही है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 79, ऐसा लक्षण जो सूची प्रणाली का तो है लेकिन एकल संक्रमणीय मत प्रणाली का नहीं है, वह कौन सा है? सही जवाब हो जाएगा डी वाला विकल्प, यानी कि मत दल को दिए जाते हैं, व्यक्तिगत उम्मीदवारों को नहीं।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 80, लक्षण जो दबाव समूह पर तो लागू होता है लेकिन राजनीतिक दल पर नहीं, वह कौन सा लक्षण है? सही जवाब यहाँ पर आपका विकल्प डी हो जाएगा, यानी कि राजनीतिक प्रक्रिया का स्वयं भाग नहीं बनते हैं। दबाव समूह आपको बता दें कि ऐच्छिक और गैर राजनीतिक संगठन होता है, इनका प्रत्यक्ष रूप से किसी राजनीतिक दल से संबंध नहीं होता है, फिर भी वे अपने हितों की पूर्ति के लिए किसी न किसी दल को अपना समर्थन स्थापित करते हैं। राजनीतिक दल दबाव समूह की अपेक्षा अधिक विस्तृत संगठन है। राजनीतिक दल निर्वाचनों में भाग लेते हैं जबकि दबाव समूह निर्वाचन में भाग नहीं लेते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 81, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का प्रयोग जिनके निर्वाचन के लिए किया जाता है वो कौन से हैं? तो यहाँ पर आपको बता दें कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के लिए आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का प्रयोग किया जाता है। लोकसभा के प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था है लोकसभा में। इसके लिए प्रत्येक राज्य को जनसंख्या के अनुपात में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा किया जाता है। अनुच्छेद चौवन के अनुसार राष्ट्रपति का निर्वाचन ऐसे निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाएगा जिसमें संसद यानी कि लोकसभा और राज्यसभा, इसके अलावा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 82, सच्ची गुट निरपेक्षता की विदेश नीति का जिनके द्वारा अनुसरण किया गया वे कौन थे? तो ये हैं मोरारजी देसाई। विकल्प संख्या बी आपका सही हो जाएगा। जनता पार्टी के चुनावी घोषणा पत्र में यथार्थ गुट निरपेक्षता की बात की गई थी। मार्च 77 में भारत में पहली गैर कांग्रेसी सरकार अर्थात जनता पार्टी की सरकार श्री मोरारजी देसाई के नेतृत्व में बनी, जिसने गुट निरपेक्षता को एक नया रूप देना चाहा। अगला सवाल है 83, भारत की विदेश नीति में जो तत्व परिवर्तन का सूचक है, निरंतरता का नहीं, वह कौन है? सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या डी, संकट के लिए मित्र उत्पन्न करने वाली द्विपक्षीय संधि। भारत की विदेश नीति की निरंतरता का सूचक है गुट निरपेक्षता, उपनिवेशवाद और नव उपनिवेशवाद का विरोध, नस्ली भेदभाव का विरोध, तीसरे विश्व युद्ध विशेषकर एशियाई और अफ्रीकी देशों के साथ एकता इत्यादि। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 84, आफ्टा का संबंध जिस संगठन से है वह कौन सा संगठन है? तो सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या ए, आसियान देशों के साथ।
आफसा आसियान देशों का व्यापारिक संगठन है। आसियान दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संघ है। इसकी स्थापना की बात करें तो 8 अगस्त 1967 को बैंकॉक घोषणा पत्र के द्वारा इसकी स्थापना की गई। इसका केंद्रीय सचिवालय जकार्ता में है। आसियान का लक्ष्य ये है कि साल 2030 तक एक मुक्त व्यापार क्षेत्र बना लिया जाए। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 85, न्याय सिद्धांत से क्या तात्पर्य है? तो न्याय सिद्धांत का मतलब होता है धन को समाज की धरोहर समझना। 86 में है, जब विवाद के संबंध में कानून प्रकाश नहीं डालता, न्यायाधीश के निर्णय का उपयुक्त आधार क्या होगा? तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका विकल्प संख्या बी, औचित्य। क्वेश्चन नंबर 87 में है, अभिजन सिद्धांत में लॉसवेल का योगदान क्या है? तो अभिजन सिद्धांत में लॉसवेल का जो योगदान है वो है राजनीतिक अभिजनों के निर्णय में जन स्वीकृति की धारणा। विकल्प संख्या बी यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 88 में है, गुलिक ने निम्नलिखित में से किसे मुख्य कार्यपालक के कार्यों में शामिल नहीं किया है? सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या बी यानी कि अधिनिर्णय। क्वेश्चन नंबर 89 में है, निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत हेनरी फेयोल द्वारा प्रतिपादित 14 सिद्धांतों की सूची में शामिल हैं? तो यहाँ पर आपको चार दिए गए हैं। कूट की सहायता से आपको सही जवाब का चयन करना है। आंसर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा विकल्प संख्या बी एक, तीन और चार यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 90 में है, वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी में मजदूरों द्वारा विकसित कोड के तहत जो मजदूर अपने वरिष्ठ अधिकारी के पास अपने साथियों के बारे में प्रतिकूल सूचनाएं पहुंचाता है उसे क्या कहते हैं? सही जवाब यहां पर हो जाएगा आपका विकल्प संख्या ए, मुखबिर। क्वेश्चन नंबर 91 में है, हर्बर्ट सीमोन के अनुसार कोई निर्णय निम्नलिखित में से किसका मिश्रण होता है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या बी। उन्होंने कहा था कि सिमोन ने इस बात पर बल दिया है कि निर्णय से अभिप्राय तथ्यों एवं मूल्यों का उचित योग होता है। तो इस तरह से आंसर आपका यहाँ पर बी वाला सही हो जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 92, निम्नलिखित संगठन सिद्धांतों में से किसका निरूपण मूनी और रीले ने नहीं किया है? सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका विकल्प संख्या ए यहाँ पर सही होगा, इक्विटी सिद्धांत। संगठन सिद्धांत में मुनि और रिले ने निम्नलिखित चार सिद्धांतों का उल्लेख किया है। वो सिद्धांत कौन-कौन से हैं इसकी अगर चर्चा करते हैं तो उनका है सोपान सिद्धांत, दूसरा है <clears throat> प्रबंधक या अनुक्रम सिद्धांत, तीसरा है प्रकार्यात्मक सिद्धांत और चौथा है समन्वयात्मक सिद्धांत। अगला सवाल है 93, निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय प्रक्रिया का अंग नहीं है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या ए, अचेतन कार्रवाई है। तो यहाँ पर आपका जवाब जो हो रहा है वो ए वाला सही हो जाएगा। निर्णय प्रक्रिया के अंगों की बात करें तो यहाँ पर आपको समस्या को परिभाषित करना, समस्या को विश्लेषित करना, वैकल्पिक साधनों का विकास करना और सबसे अच्छे विकल्प का चुनाव करना होता है यहाँ पर निर्णय प्रक्रिया के अंग में। अगला सवाल है 94 में निम्नलिखित में से कौन से स्टाफ अधिकारी कहलाते हैं? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या सी सही होगा, जो कर्मचारी अपने <coughs> मुख्य कार्यपालक की उसके प्रमुख कामों को पूरा करने में मदद करते हैं। तो आंसर यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा। अगला सवाल है, लोक प्रशासन और निजी प्रशासन में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सर्वमान्य नहीं है? तो आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा विकल्प संख्या डी, विषय क्षेत्र और जटिलता। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 96, प्रशासन की निम्नलिखित अवधारणाओं में से कौन सही अवधारणा संरचना की बजाय कार्यवाही की ओर अभिमुख होती है? तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा सी वाला, यानी कि विकास प्रशासन के संबंधित है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 97, बहुध्रुवीय व्यवस्था की तुलना में द्विध्रुवीय व्यवस्था के अस्थायित्व से संबंधित केनेथ वाल्ट्ज के तर्क को आधार तर्क के आधार को किसने ग्रहण किया है? सही जवाब होगा इसका विकल्प संख्या सी आपका <coughs> सही हो जाएगा, जॉन मार्सीमायर। जॉन मार्सीमायर ने बहुध्रुवीय व्यवस्था की तुलना में द्विध्रुवीय व्यवस्था के अस्थायित्व से संबंधित केनेथ वाल्ट्ज के तर्क का आधार ग्रहण किया है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 98 में लोकतांत्रिक शांति सिद्धांत को किस सैद्धांतिक उपागम के अंतर्गत रखा जाता है? यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या डी, संस्थानिक उदारतावाद। अगला सवाल है 99 में निम्नलिखित में से कौन से वक्तव्य सही नहीं है? यहाँ पर कौन सा वक्तव्य नहीं सही है ये आपको बताना है। तो आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा विकल्प संख्या सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, अस्त्र शस्त्र नियंत्रण एक समाधान है। तो आंसर यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 99 के बाद 100 में है, clash of civilizations and new world order में उत्तर शीत युद्ध काल में निम्नलिखित में से किससे बदलाव की भविष्यवाणी की गई है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब जो होगा वो होगा विकल्प संख्या डी। अब आपको यहाँ पर बता दें कि व्याख्या के तौर पर clash of clash of civilization and new world order में उत्तर शीत ध्रुव काल में राजनीतिक विचारधारा से संस्कृति और धर्म से बदलाव की भविष्यवाणी की गई है।
अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 101 में है, यह दृष्टिकोण की विधि और स्वतंत्रता एक दूसरे की विरोधी हैं वह व्यक्त किया गया है किसके <coughs> द्वारा? तो ये व्यक्त किया गया है अराजकतावादियों के द्वारा। आंसर यहाँ पर आपका ए सही होगा। अगला है, जब संप्रभुता सही हाथों में होती है तो स्वतंत्रता बढ़ जाती है, यह किसका कथन है? तो आंसर यहाँ पर होगा आपका विकल्प संख्या सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 103 में देखें तो जे एस मिल को खोखली स्वतंत्रता का पैगंबर कहा जाता है। तो ये किसने कहा था? तो खोखली स्वतंत्रता का पैगंबर कहा जाता है बार्कर को। विकल्प संख्या यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 104 में है, समानता का अर्थ है हर व्यक्ति को अपने इच्छानुसार जीने का एक समान कारगर अधिकार। यह कथन किसका है? तो ये कथन है एच जे लास्की का। आंसर यहाँ पर आपका बी सही हो जाएगा। इसमें अगर देखें तो इस संबंध में लास्की का कहना है कि अगर मुझे सर्वोत्तम विकास का अधिकार है तो इसका तार्किक फल ये है कि दूसरों को भी अपने सर्वोत्तम विकास का अधिकार है। इसका मतलब हुआ कि सामाजिक शक्तियों का ऐसा व्यवस्थापन जो मजदूरी हेतु परिश्रम को इसके लाभ के भाग के साथ संतुलित करता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 105, अरस्तु के अनुसार विवरणात्मक न्याय का सार कहाँ पर है? तो विवरणात्मक न्याय का सार जो है वो होता है आनुपातिक समानता में। आंसर यहाँ पर आपका बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 106 में है, राजनीतिक आभार यानी कि दायित्व का अनुदारवादी दृष्टिकोण आधारित है किस पर? तो सही जवाब यहाँ पर होगा आपका विकल्प संख्या ए, सहमति पर सही जवाब हो जाएगा, answer number A. Question number 107 में है, एक व्यक्ति के पास स्वतंत्रता तभी है जबकि वह दूसरे की निरंकुश इच्छा के अनुसार बल प्रयोग के अधीन नहीं है। यह किसने कहा है? ये कथन है आपका सही जवाब इसमें होगा हेयक का। विकल्प संख्या ए यहाँ पर आपका सही होगा। ए एफ ए हेयक ने चार प्रकार की स्वतंत्रताओं, जिसमें से वैयक्तिक <coughs> सॉरी वैयक्तिक स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता, आंतरिक स्वतंत्रता और शक्ति रूपी स्वतंत्रता का उल्लेख किया है। हेयक ने वैयक्तिक स्वतंत्रता के संबंध में कहा है जो यह मांग करती है कि व्यक्ति को किसी दूसरे की मनमानी इच्छा के द्वारा विवश न किया जा सके, अर्थात एक व्यक्ति के पास स्वतंत्रता तभी है जबकि वह दूसरे की निरंकुश इच्छा के अनुसार बल प्रयोग के अधीन नहीं है।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 108 में liberalism and limits of justice नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो सही जवाब होगा माइकल सैंडेल, विकल्प संख्या ए। क्वेश्चन नंबर 109 में है समान स्वतंत्रता के नियम को किसने विकसित किया है? तो सही जवाब यहाँ पर होगा विकल्प संख्या डी आपका सही हो जाएगा, स्पेंसर। क्वेश्चन नंबर 110 में है बाह्य संप्रभुता की अवधारणा को किसने दिया है? तो बाह्य संप्रभुता की अवधारणा का प्रतिपादन किया है आपका ग्रोसियस ने, विकल्प संख्या ए यहाँ पर सही होगा। आंतरिक संप्रभुता के प्रमुख प्रतिपादक बोंदा हैं, बाह्य संप्रभुता के प्रमुख प्रतिपादक ग्रोसियस, कानूनी संप्रभुता के प्रमुख प्रतिपादक ऑस्टिन, राजनीतिक संप्रभुता के प्रमुख प्रतिपादक डाइसी थे। लोकप्रिय संप्रभुता को परिभाषित करते हुए ग्रोसियस ने कहा था, सम प्रभुसत्ता सर्वोच्च राजनीतिक शक्ति है, यह उस व्यक्ति में निहित है जिसके कार्यों पर किसी दूसरे का नियंत्रण नहीं होता है और जिसकी इच्छा का उल्लंघन कोई नहीं कर सकता। क्वेश्चन नंबर अगला है 111, संप्रभुता राज्य की सर्वोच्च इच्छा है, यह किसने कहा है? तो ये सही जवाब हो जाएगा आपका विकल्प संख्या बी यहाँ पर विलोबी। क्वेश्चन नंबर 112 में है विधिवेत्ता जिस संप्रभु को मान्यता देते हैं उसके पीछे एक और संप्रभु है जिसके सम्मुख वैधानिक संप्रभु नतमस्तक होता है, ये कथन किसका है? सही जवाब होगा आपका विकल्प संख्या ए डाइसी। क्वेश्चन नंबर 113 में है राज्य विधि का शिशु और जनक दोनों है, यह कथन किससे संबंधित है? तो सही जवाब होगा मैकाइवर से। क्वेश्चन नंबर 114 में है अज्ञानी जनता को मताधिकार देना खतरनाक और बुद्धिहीनता है, यह विचार किसने व्यक्त किया है? तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका विकल्प संख्या ए यहाँ पर आपका सही होगा। लेकिन क्वेश्चन नंबर 115 में है निम्नलिखित में से किसने उदार एवं चरम बहुदलीय व्यवस्था के विभेद के बीच विभेद किया है? तो सही जवाब यहाँ पर हो रहा है आपका जी सार्टोरी, विकल्प संख्या डी। क्वेश्चन नंबर 116 में है आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली में एकल संक्रमणीय मत प्रणाली का निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक तत्व <coughs> नहीं है? तो आंसर यहाँ पर होगा आपका सी, राजनीतिक दलों द्वारा सूचियां तैयार करना। क्वेश्चन नंबर 117 में है भिन्न नाम पत्रों यानी कि लेबल वाली दो खाली बोतलें किसकी दल व्यवस्था विशिष्टता दर्शाती हैं? तो सही जवाब यहाँ पर होगा <clears throat> यूएसए की, विकल्प संख्या डी।
क्वेश्चन नंबर 118 में है, निम्नलिखित में से कौन जनमत के निर्माण का अभिकरण नहीं है? तो जनमत के निर्माण का अभिकरण नहीं है वो है न्यायपालिका। 119 में है, प्रतिनिधित्व का कौन सा सिद्धांत प्रत्यक्ष लोकतंत्र की प्रतिष्ठा को, लोकतंत्र को प्रतिष्ठा देता है? तो यहाँ पर देखेंगे तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका क्रांतिकारी सिद्धांत, विकल्प संख्या <coughs> डी। प्रतिनिधित्व का आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत क्रांतिकारी सिद्धांत प्रत्यक्ष लोकतंत्र को प्रतिष्ठा देता है। इस सिद्धांत के मुख्य समर्थक जे जे रूसो और नववामपंथी हैं। क्वेश्चन नंबर 120 में है, किसने निर्वाचन व्यवस्था और दल व्यवस्था के बीच सहसंबंध स्थापित करने का प्रयास किया है? तो सही जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर विकल्प <coughs> संख्या ए, डुअर्जर। 121 में है, आधुनिक दल व्यवस्था का उद्भव सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो आधुनिक दल व्यवस्था का सर्वप्रथम उद्भव हुआ था यूके में, विकल्प यहाँ पर आपका बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 122 में देखते हैं, सहयोगात्मक सम अधिकार बहुप्रणाली यानी कि कॉन्करेंट मेजॉरिटी सिस्टम प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करने की एक युक्ति है, किसके लिए? तो सही जवाब होगा आपका विकल्प <coughs> संख्या सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, सॉरी विकल्प संख्या सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, अल्पसंख्यक समूह का। क्वेश्चन नंबर 123 में है, क्वेश्चन नंबर 123 में है, निम्नांकित में से किस मार्क्सवादी <laughs> चिंतक का यह मानना है कि राज्य की उत्पत्ति दो प्रकार की शक्तियों के मध्य संघर्ष के कारण हुई है, नेतृत्व की शक्तियां और कुछ सहायक शक्तियां। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा बी वाला ऑप्शन, ग्रामसी। क्वेश्चन नंबर 124 में है, प्लेटो की किस पुस्तक का उपशीर्षक न्याय के संबंध में है? तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा आपका विकल्प संख्या सी, रिपब्लिक। अगला सवाल है और आज का हमारा आखिरी सवाल है, प्रथम पाश्चात्य विचारक जिसके संप्रभुता के सिद्धांत का व्यवस्थित विवरण दिया गया था, तो सही जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर विकल्प संख्या सी, बोंदा। तो ये था हमारा आज का ये अभ्यास सीरीज। अगले अभ्यास सीरीज में हमारी आपकी मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।